हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर सबका स्वागत है। तो आज हम लोग JSSC Cgl के कंप्यूटर सेक्शन के लिए कंप्यूटर से संबंधित दूसरा वीडियो के बारे में पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग एमएस ऑफिस के बारे में पढ़ेंगे, Ms word के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही साथ keyboard के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज तक आप jssc Cgl computer के लिए जितना भी वीडियो पढ़े होंगे एमएस ऑफिस का, ठीक है, Ms word का और keyboard के लिए, तो उन सभी वीडियो से इस वीडियो में आपको ज़्यादा जानकारी मिलेगा और वैसा जानकारी मिलेगा जो कि JSSC Cgl के लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट होगा। ठीक है, तो आप यदि 10-15 मिनट वीडियो में यदि ध्यान से देखते हैं तो आपको खुद पता चल जाएगा कि ये सब जो कंटेंट होने वाला है आपके लिए कितना खास होने वाला है। ठीक है, तो चलिए हम लोग एमएस ऑफिस से आरंभ करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं दोस्तों कि एमएस ऑफिस का फुल फॉर्म होता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। ठीक है, देखिए माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है एमएस ऑफिस। ठीक है, ये किसका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो एमएस ऑफिस जो है वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। एमएस ऑफिस को ऑफिशियल वर्क के लिए लॉन्च किया गया था। ठीक है, डाटा को डिजिटली रूप में सेव रखने में काम आता है ये। ठीक है, जैसे कि कोई ऑफिस का चीज़ है तो उसमें हम लोग को क्या करना पड़ता है, रजिस्टर मेंटेन करना पड़ता है, जिसमें क्या है, कागजी यानी कि दस्तावेज का बहुत सारा अंबार लग जाता है। लेकिन उन सारी चीज़ों को रोकने के लिए, ठीक है, डाटा को कंप्यूटर में स्टोर करने के लिए एमएस ऑफिस लाया गया था। ठीक है, ऐसे ऑफिस वाले चीज़ जब वर्क होंगे वो सिंपल हो जाएंगे। ठीक है, कम से कम पेपरलेस हो जाएंगे और जो भी डाटा हम लोग को निकालना होगा वो जल्द हम लोग सर्च करके निकाल सकते हैं। ठीक है, एमएस ऑफिस तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस विंडोज़ के लिए ये भी ये अवेलेबल है और साथ ही साथ M A C O S के लिए भी ये अवेलेबल है, यानी कि एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए भी ये अवेलेबल है। ठीक है, ये पेड सॉफ्टवेयर होता है एमएस ऑफिस और यूज़र को ऑपरेट करने में बेहद ही आसान होता है इस, ठीक है, यानी कि यूज़र फ्रेंडली है। ठीक है, चलिए एमएस ऑफिस सूट या पैकेज के अंतर्गत क्या क्या आते हैं उन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग अभी जानेंगे। देखिए एमएस ऑफिस में ही आपको Ms word पढ़ना है। ठीक है, ये ऑफिशियली में लेटर के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होता है। यदि आपको लेटर बनाना है तो Ms word से आप आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, एम एस एक्सेल ये कैलकुलेटिंग करता है डाटा को, यानी कि एम एस एक्सेल का प्रयोग हम लोग डाटा को कैलकुलेशन करने में करते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें ही एमएस ऑफिस में ही आता है एम एस पावर पॉइंट, ठीक है। ये क्या करता है तो प्रेजेंटेशन बनाने में बेहद ही इंपॉर्टेंट होता है इसका रोल, ठीक है। और एम एस एक्सेस तो डाटाबेस तैयार करता है ये। एम एस वन नोट क्या करता है तो डिजिटल नोटबुक है ये, ठीक है, डिजिटली नोटबुक होता है ये। एम एस पब्लिशर क्या होता है तो डिजाइनिंग ऑफ फ्लेक्स बोर्ड बनाता है, ठीक है। और एम एस आउटलुक क्या करता है तो ये ईमेल क्लाइंट है एक, ठीक है। जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में ईमेल क्लाइंट वगैरह के बारे में सारी चीज़ों के बारे में पढ़ चुके हैं। यदि आप अभी तक पिछला वीडियो नहीं देखे होंगे तो जाइए प्लेलिस्ट में, वहाँ से आप आसानी से इस वीडियो के पहले वाला वीडियो आप आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। यानी कि यदि हम लोग समझेंगे, देखिए एमएस ऑफिस क्या होता है तो एक पैकेज होता है या सूट होता है, इसमें बहुत सारे सॉफ्टवेयर जो है ना वो मिले होते हैं, ठीक है। तो यही सब सॉफ्टवेयर जो है एमएस ऑफिस के पैकेज में मिलता है, ठीक है। तो हम लोग इसमें एम एस वर्ड के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे और आगे हम लोग एम एस एक्सेल के बारे में पढ़ेंगे, एम एस पावर पॉइंट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए एमएस ऑफिस का जो वर्जन अपडेट होते गया, यानी कि इसका जो विकास डेवलपमेंट होते गया कुछ इस प्रकार है, जैसे कि उन्नीस सौ नब्बे में वर्जन वन पॉइंट ओ आया, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में वर्जन वन पॉइंट फाइव आया, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में ही वर्जन वन पॉइंट सिक्स आया, उन्नीस सौ बानवे में वर्जन टू पॉइंट फाइव आया, ठीक है। फिर उन्नीस सौ बानवे में वर्जन थ्री पॉइंट ओ आया, ठीक है। उसी प्रकार उन्नीस सौ चौरानवे में वर्जन फोर पॉइंट ओ आया, उन्नीस सौ पंचानवे में वर्जन नाइन्टी फाइव आया, ठीक है। नाइन्टी सिक्स में वर्जन नाइन्टी सिक्स एंड नाइन्टी सेवन आया और नाइनटीन नाइन्टी नाइन में वर्जन टू थाउजेंड आया और टू थाउजेंड वन में वर्जन एक्स पी आया, ठीक है। उसी प्रकार से दो हज़ार तीन में दो हज़ार तीन वर्जन आया, दो हज़ार सात में वर्जन दो हज़ार सात आया, दो हज़ार दस में दो हज़ार दस वर्जन आया, दो हज़ार तेरह में वर्जन दो हज़ार तेरह आया, दो हज़ार पंद्रह में वर्जन दो हज़ार सोलह आया, अठारह में वर्जन दो हज़ार उन्नीस आया और बीस में वर्जन दो हज़ार इक्कीस आया। देखिए जो दो हज़ार सात से पहले का ऑफिस का फाइल एक्सटेंशन होता था वो होता था dot dot D O C, dot D O C होता था। तो ये दो हज़ार सात से पहले का फाइल का एक्सटेंशन होता था, यानी कि जो भी हम लोग फाइल बनाते थे उसका नाम में जो एक्सटेंशन लगा होता था वो dot C dot D O C होता था दो हज़ार सात से पहले, ठीक है। लेकिन दो हज़ार सात के बाद इसके फाइल एक्सटेंशन में dot D O C X जुड़ गया, यानी कि इसमें हम लोग क्या जोड़ देंगे तो dot D O C X, यानी कि मात्र एक्स जुड़ गया दो हज़ार दो हज़ार सात के बाद वाले फाइल एक्सटेंशन में। तो यहाँ से प्रश्न जो है ना आमतौर पर पूछे ही जाते हैं, क्लियर। चलिए देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, तो आगे हम लोग पढ़ेंगे एम एस वर्ड के बारे में। देखिए एम एस वर्ड का मतलब यानी कि फुल फॉर्म हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है।
देखिए एम एस वर्ड जो होता है ना, वो वर्ड प्रोसेसर होता है, ठीक है। सबसे पहला जो वर्ड प्रोसेसर था, ठीक है, वो था इलेक्ट्रिक पेंसिल 1976, ठीक है। सबसे पहला वर्ड प्रोसेसर आपसे पूछ लिया जाएगा तो कौन सा था? इलेक्ट्रिक पेंसिल 1976, ठीक है। सबसे फेमस वर्ड प्रोसेसर कौन था? तो वो था वर्ड स्टार, ये 1987 में आया, ठीक है, 78 में आया, ठीक है। ये जो आया स्टार फिश, ये 1978 में आया, ठीक है। अब देखिए अन्य जो वर्ड प्रोसेसर हैं, जैसे कि के राइट हो गया, के वर्ड हो गया, ओपन ऑफिस हो गया, स्टार ऑफिस राइटर हो गया, word perfect M S word हो गया, ये सब जो है ना, ये सब अन्य वर्ड प्रोसेसर हैं, ठीक है, एम एस वर्ड के जैसा ही, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित एक वर्ड प्रोसेसर है। इसे पहली बार 25 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को लॉन्च किया गया, जारी किया गया। शुरुआत में जेनिक्स सिस्टम के लिए मल्टी टूल वर्ड नाम से ये जारी किया गया था, यानी कि शुरुआत में जब जारी किया गया था इसका नाम क्या था? तो जेनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए मल्टी टूल वर्ड का इसका नाम दिया गया था। क्या? मल्टी टूल वर्ड, ठीक। लेकिन बाद में इसको एम एस वर्ड नाम दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, वर्जन अपडेट 11 अक्टूबर 2022 को हाल ही में हुआ है और एम एस वर्ड एंड्रॉयड के लिए भी क्या है, विकसित किया गया है, हाल ही में इसको भी विकसित किया गया है माइक्रोसॉफ्ट को ऑपरेटिव के द्वारा, ठीक है। तो एम एस वर्ड जो एंड्रॉयड के लिए भी विकसित किया गया है ना, तो माइक्रोसॉफ्ट कोऑपरेटिव के द्वारा विकसित किया गया है, ठीक है। विंडोज के लिए एम एस वर्ड का इतिहास यदि हम लोग जानेंगे तो इसका वर्जन 1.0 आया 1989 में, कोड नाम इसका था ओप्स। क्या नाम था? ओप्स नाम था। 1990 में वर्जन 1.1 आया, कोड नाम था इसका बिल द कैट. क्या नाम था? बिल द कैट, ठीक है। उसी प्रकार से इसमें वर्जन अपडेट होते गए होते गए, ठीक है। यहाँ से आप इसका वर्जन अपडेटेशन देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्जन वाला नहीं है, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए एम एस वर्ड को हम लोग तीन तरीका से ओपन कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या कर सकते हैं, तो माउस पर क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और वहाँ से क्लिक न्यू पर जाएंगे, then click M S word करेंगे तो एम एस वर्ड ओपन हो जाएगा। उसी प्रकार से स्टार्ट बटन पर जाएंगे, एम एस वर्ड ऑफिस में जाएंगे और एम एस वर्ड वहाँ पास रहेगा, उसको क्लिक करेंगे, एम एस वर्ड ओपन हो जाएगा। और रन में जा कर के विन वर्ड में जाएंगे, वहाँ से भी हम लोग एम एस वर्ड आसानी से खोल सकते हैं। एम एस वर्ड खोलने के बाद उसका जो इंटरफेस होता है कुछ शुरुआत का इस प्रकार का होता है, उसमें वर्ड, होम, न्यू और ओपन और न्यू, ओल्ड और गुड मॉर्निंग आपको विशेष होता है, ठीक है। और इसके बाद जब आप आ, न्यू में जाइएगा तब उसके बाद का जो खुलेगा, ठीक है, वो आप गूगल भी कर सकते हैं कि एम एस वर्ड का इंटरफेस कैसा होता है। वहाँ से आप यदि गूगल करके देखिएगा तो और भी अच्छा समझ आएगा, ठीक है।
देखिए, तो यदि आप गूगल कीजिएगा तो उसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से खुलेगा। चलिए एक एक करके हम लोग यहाँ से सीख लेते हैं, उसके बाद हम लोग आ, हर एक टॉपिक पर विस्तृत रूप से जानेंगे, ठीक है। जैसे देखिए, इसमें सबसे ऊपर दिया हुआ है क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक है। क्विक एक्सेस टूल बार में आपको बहुत सारे चीज़ यहाँ पास देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि बैक वाला दिया हुआ है बटन, फाइल का दिया हुआ बटन, ठीक है। और उसके बाद एक साइड देखिए ऑफिस बटन दिया हुआ है, ठीक है। एक साइड कौन सा बटन दिया हुआ है, तो ऑफिस बटन दिया हुआ है। यहाँ पास आप देख रहे होंगे कि इसमें रिबन टैब्स दिए होंगे। जो रिबन टैब्स है इसको हर एक को पढ़ना है, जैसे कि होम को पढ़ना है, इंसर्ट इंसर्ट को पढ़ना है, पेज लेआउट पढ़ना है, रेफरेंस पढ़ना है, मेलिंग पढ़ना है, रिव्यू पढ़ना है, व्यू पढ़ना है। तो ये रिबन टैब के सारे टैब को हम लोग पढ़ेंगे। और साथ ही साथ अब देखिए, इसका जो टाइटल बार रहेगा वो सबसे ऊपर रहेगा। टाइटल बार कहाँ रहेगा? सबसे ऊपर रहेगा, उसके बाद रिबन रहेगा, ठीक है। उसके बाद स्केल वगैरह रहेगा, ठीक है। तो टाइटल बार में इसका नाम शो होगा, तो इसका नाम जो शो होगा वो रहेगा डॉक्यूमेंट वन, यानी कि इसका जो बाय डिफॉल्ट नाम रहेगा वो क्या नाम रहेगा, तो बाय डिफॉल्ट नाम इसका रहेगा डॉक्यूमेंट वन, ठीक है। इसको हम लोग आगे और जानेंगे इसके बारे में। और देखिए विंडो कंट्रोल में आप देख सकते हैं मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन दिया हुआ है यहाँ पास, ठीक है। उसी प्रकार उसके नीचे जस्ट देखिएगा तो आपको हेल्प बटन देखने के लिए मिलेगा, हेल्प बटन, ठीक है, आप देख सकते हैं। रिबन में देखिए आपको बहुत सारे चीज़ यहाँ पास आपको दिखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। जैसे के लिए आपका आ, टेक्स्ट कैसे लिखा जाएगा, स्पेस उसमें दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा, हेडिंग आपका क्या है, ठीक है, करंट में। उसी प्रकार से आप कलर दे सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट के नीचे कुछ लिख सकते हैं, टेक्स्ट के ऊपर उसका पावर में कुछ लिख सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पास पैराग्राफ पैराग्राफ चेंज करने वाला दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए, अब है यहाँ पास आपको देखने के लिए मिलेगा एक स्केल, ठीक है। स्केल आपको मिलेगा जिसको बोलेंगे हॉरिजॉन्टल रूलर, और एक आपका रहेगा इसमें वर्टिकल रूलर जो कि यहाँ पास दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए एक है टैब सिलेक्टर, यहाँ से आप टैब सिलेक्टर कर सकते हैं। यहाँ पास आपके लिए टेक्स्ट एरिया रहेगा और जो कर्सर रहेगा वो कर्सर का निशान आपको ऐसे लाइन से दिखाई दिएगा, ऐसे लाइन रहेगा, इसमें कर्सर रहेगा वहाँ पास आपका, ठीक है। ये आपका टेक्स्ट एरिया हो गया, ठीक है। अब देखिए ये है आपका डॉक्यूमेंट इंफॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट के बारे में सारे चीज़ आपका यहाँ शो होगा, ठीक है, कि अभी तक उसमें आपने कितने वर्ड लिखा है, ठीक है, कौन से लैंग्वेज में लिख रहे हैं, तो देखिए इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट, ठीक है। अब देखिए यहाँ आपका वो स्टेटस बार देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। उसके बाद स्टेटस बार के साइड में यदि आप देखिएगा ठीक है। तो यहाँ पास देखिए आपको व्यू बटन मिलेगा, यहाँ पास नीचे जो है वो आपको व्यू बटन देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पास है जूम टूल, ठीक है, यानी कि ये हो गया व्यू बटन, ये हो गया जूम टूल, ठीक है। तो यहाँ से आपको जूम को बढ़ा सकते हैं, जूम घटा सकते हैं, ठीक है। और व्यू बटन में यहाँ पास आपको जैसे प्रिंट में खुलता है ना वैसे ही खुलेगा। और देखिए ये है आपका वर्टिकल स्क्रॉल बार, यानी कि आपको वर्टिकली स्क्रॉल करना है तो इसको आप डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं इस पर। उसी प्रकार नीचे दिया हुआ है ब्राउज बटन, ब्राउज बटन दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पास आपको व्यू रूलर बटन दिया हुआ है, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ जो है आप यहाँ से इसके बारे में समझ गए होंगे। और देखिए और एक साइड यहाँ पास दिया हुआ है फाइंड रिप्लेक्स सेलेक्ट एडिटिंग, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, हर एक चीज़ के बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ने वाले हैं। आपको उम्मीद है कि मोटा माटी इस चीज़ को देख करके कुछ आपको ज़रूर समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपने पेज पर जाते हैं। तो देखिए उसी चीज़ को हम लोग समझने के लिए कॉपी पर कुछ इस प्रकार का कर दिए हैं, ठीक है। जैसे आपको जो भी समझ में आ जाए यहाँ से आप कम से कम कुछ तो सीख लें, ठीक है। देखिए तो हम लोग एम एस वर्ड को ओपन किए थे तो हमको बहुत सारे टैब वहाँ पर भी देखने के लिए मिला था, ठीक है। जैसे file, home, insert, design, layout, reference, mailing, review, view और हेल्प। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग एक एक करके भी पढ़ने वाले हैं। टाइटल बार भी आप लोग वहाँ पास देखे थे, ठीक है। और देखिए बाय डिफ़ॉल्ट उसमें डॉक्यूमेंट का टाइटल का नाम क्या दिख रहा था, तो डॉक्यूमेंट वन दिख रहा था, जो कि यहाँ भी आपके लिए दिया गया है। उसी प्रकार फाइल और फाइल भी हम लोग साइड में देख पा रहे थे, ठीक है। सॉरी ये फाइल तो आपका ये टैब्स में हो ही गया। यहाँ पास देखे थे हम लोग, वहाँ पास एक सेव बटन था, एक क्या था, सेव बटन था और क्विक एक्शन टूल बार यहाँ पास साइड में आप देखे होंगे, ठीक है। अब देखिए आपको वहाँ पास उसके जस्ट नीचे टैब्स के नीचे आपको रिबन टैब के नीचे देखा आ, दिखाई दिया होगा सबसे नीचे बॉर्डर पर टाइटल बार, ठीक है। रूलर देखे होंगे आप, ठीक है। और टैब में हम लोग और भी चीज़ जानेंगे, जैसे कि इंटरनेट, फार्मूला, स्लाइड शो, ये सब नहीं होता है, ठीक है। टैब में जो इतना दिया हुआ है ना, इतना सारा चीज़ होता है, लेकिन इंटरनेट, फार्मूला और स्लाइड शो नहीं होता है। आमतौर पर पूछ लिया जाता है कि बताइए कि निम्नलिखित में से टैब्स का नहीं है, तो उसमें यदि इंटरनेट, फार्मूला और स्लाइड शो रहेगा तो ये सब नहीं रहेगा, ठीक है। तो आप इन सारे ऑप्शनों के साथ जा सकते हैं, ठीक है। वहीं पास आपको देखे होंगे कि टैब के अंदर ग्रुप ऑफ कमांड होता है बहुत सारा, हम लोग आगे पढ़ लेंगे, ठीक है। जैसे मिनिमाइज बटन देखे होंगे, मैक्सिमाइज देखे होंगे, क्लोज वाला देखे होंगे। चलिए अब हम लोग टैब को ओपन करते हैं, ठीक है। रिबन बटन में जो टैब्स दिए हुए थे उसको ओपन करेंगे और वहाँ से लोग सबसे पहले जो दिया हुआ है फाइल, इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर होम के बारे में पढ़ेंगे, फिर इंसर्ट के, उसी प्रकार आगे हम लोग पढ़ते जाएंगे। देखिए तो सबसे पहला है फाइल। देखिए, जब हम फाइल पर क्लिक करते हैं तो फाइल मेन्यू में होता है। तो फाइल मेन्यू में हम लोग क्या क्या देख पाते हैं, होम देखते हैं, उसमें न्यू देखते हैं, ओपन देखते हैं, इनफ देखते हैं, सेव देखते हैं, सेव एज होता है, प्रिंट होता है, शेयर होता है, एक्सपोर्ट होता है और क्लोज होता है। ठीक है, तो देखिए यदि हम लोग ऊपर का जो क्लोज दिया था, ठीक है, उसको यदि क्लोज करेंगे तो पूरा वो जो एप्लीकेशन है वो क्लोज हो जाएगा, लेकिन जो यहाँ पास से क्लोज है ना, इसको क्लोज करेंगे तो इससे क्या होगा, तो डॉक्यूमेंट क्लोज होगा। ठीक है, तो 2016 में सेव एज के जगह पर क्या होता था, फाइल। ठीक है, आ, और 2007 में सेव एज क्या हो गया, तो ऑफिस बटन के अंदर हो गया ये वाला चीज़। ठीक है, क्योंकि ऑफिस बटन आप देखे होंगे सबसे ऊपर कोना में वापस दिया हुआ था। प्री फॉर्मेटेड डॉक्यूमेंट होता है इसमें, ठीक है, ऑलरेडी बनाया हुआ होता है, पहले से बना हुआ होता है, इसमें फॉर्मेट तैयार रहेगा, लेकिन सिर्फ उसमें आप जो पर्सन, पर्सनल जो इनफ चेंज करना रहेगा वो पर्सनल डाटा को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें मार्जिन होता है, पेज मार्जिन होता है, जैसे कि टॉप में मार्जिन आप यहाँ देखिए, टॉप का मार्जिन हो गया, ठीक है, बॉटम का मार्जिन आप देख सकते हैं, लेफ्ट का मार्जिन हो गया और राइट का मार्जिन हो गया। ठीक है, तो राइट और लेफ्ट दोनों का मार्जिन यहाँ पास हो गया। फिर इसका मिरर होता है, तो मिरर क्या होता है, देखिए जब मार्जिन देखना होगा कि दोनों साइड का मार्जिन ज़्यादा है या कम है, ठीक है, तो हम लोग मिरर से देखेंगे। और देखिए एक होता है गटर, तो ये क्या होता है, तो स्पाइरल बाइंडिंग करने के लिए गटर दिया जाता है। ठीक है, माने स्पाइरल बाइंडिंग के लिए छोड़ा गया स्थान गटर मार्जिन कहलाता है। जैसे कि आप स्पाइरल बाइंडिंग भी दो प्रकार से देख सकते हैं, एक तो इसका हो गया टॉप स्पाइरल बाइंडिंग और एक हो गया लेफ्ट में स्पाइरल बाइंडिंग जो देते हैं। ठीक है, तो दोनों प्रकार के आप नोटबुक में यूज किए होंगे, टॉप का भी लेफ्ट का भी। अब देखिए दूसरा हम लोग का है ग्रुप ऑफ कमांड, इसमें क्लिप बोर्ड पढ़ना है। ठीक है, होम टाइप में क्या क्या पढ़ना है, तो क्लिप बोर्ड पढ़ना है, फॉन्ट पढ़ना है, पैराग्राफ पढ़ना है, स्टाइल पढ़ना है और एडिटिंग पढ़ना है। तो चलिए एक एक के बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहला है क्लिप बोर्ड। ठीक है, देखिए कॉपी किया गया मटेरियल जो होगा वो कहाँ चला जाएगा, तो क्लिप, क्लिप बोर्ड पर चला जाएगा। अब क्लिप बोर्ड पर हम लोग कितने चीज़ एक बार में कॉपी कर सकते हैं और सेव कर सकते हैं, तो एक से लेकर के चौबीस। ठीक है, कितना, एक से लेकर के ट्वेंटी फोर। ठीक है, क्लिप बोर्ड में जो कमांड होगा, ठीक है, वो इस प्रकार होगा कि यदि कट करना है तो हम लोग उसके लिए शॉर्टकट की यूज करेंगे कंट्रोल प्लस एक्स, कॉपी करना है तो कंट्रोल प्लस सी, पेस्ट करना है तो कंट्रोल प्लस we, और फॉर्मेट पेंटर यदि करना है तो उसके लिए हम लोग control plus shift plus C करेंगे। ठीक है, ये फॉर्मेट कॉपी होगा। ठीक है, और control plus shift plus V से ये फॉर्मेट क्या होगा, पेस्ट होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए आगे है बी में फ़ॉन्ट। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो फ़ॉन्ट होगा वो कैलिब्री होता है। आप देखे होंगे वहाँ पास डिस्प्ले पर यहाँ पास जो दिख रहा था वो कैलिब्री बीच में लिखा हुआ था, ठीक है, आपको यदि याद होगा तो। चलिए आगे देखते हैं, फ़ॉन्ट का जो कलर है और फ़ॉन्ट का जो केस है वो आप फ़ॉन्ट में चेंज कर सकते हैं। और इसमें आप बोल्ड देखे थे, इटालिक देखे थे, you underline देखे थे। तो you for हो गया अंडरलाइन और ऐसे वाला आई रहेगा तो इटालिक हो जाएगा और बी जो हल्का मोटा वाला रहेगा वो फिर बोल्ड बन जाएगा। तो बोल्ड करने के लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस बी, इटालिक के लिए कंट्रोल प्लस आई और अंडरलाइन के लिए control plus U. By default जो साइज होगा वो होगा इलेवन। बाय डिफ़ॉल्ट कितना होगा साइज, तो इलेवन। और कम से कम आप मेन्यू द्वारा कितना कर सकते हैं तो आठ कर सकते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा कितना कर सकते हैं तो सेवेंटी टू कर सकते हैं। सेवेंटी टू जो फ़ॉन्ट का साइज होगा वो एक इंच के बराबर होगा और thirty six zero point five inch के बराबर होगा। तो यहाँ से ये सारी चीज़ आप नोट करते चलिए और आपको ये सब चीज़ याद करना होगा। कुछ कुछ जो समझ में आ रहा है वो समझते चलिए और आप नोट करते जाइए। अपना नोट कॉपी रहेगा तो आपको याद करने में बेहद ही सुविधा होगा, ठीक है। अब देखिए मैन्युअली फ़ॉन्ट जो साइज़ दे सकते हैं वो हम लोग एक से लेकर के सोलह सौ अड़तीस तक दे सकते हैं, ठीक है। तो आमतौर पर ये सवाल ज़्यादा पूछ लिया जाता है कि एक इंच के बराबर कितना साइज़ होता है फ़ॉन्ट का, तो सेवेंटी टू, ज़ीरो पॉइंट फाइव के बराबर कितना होता है थर्टी सिक्स, कितना हम लोग मैन्युअली फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ा सकते हैं तो वन से लेकर के सिक्सटीन हंड्रेड थर्टी एट तक बढ़ा सकते हैं। और आप कंट्रोल प्लस बी करेंगे तो क्या होगा, कंट्रोल प्लस आई करेंगे तो क्या होगा, ये सारी चीज़ आप याद करते चलिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, अब इसमें होता है एक सब स्क्रिप्ट होता है और एक होता है सुपर स्क्रिप्ट। तो देखिए सब स्क्रिप्ट क्या होता है, तो टेक्स्ट का बेस लाइन से नीचे लिखना ये सब स्क्रिप्ट होता है। मैंने लिख रहे हैं हम लोग ऐसे एच और यहाँ दे दिए टू, तो ये हो गया सब स्क्रिप्ट। मैंने बेस लाइन जो था ना वो एच के बेस लाइन में था, लेकिन नीचे लिख दिए तो बेस लाइन से नीचे लिख दिए, यानी कि ये हो गया सब स्क्रिप्ट। अब सब स्क्रिप्ट के लिए आप शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं। इसके लिए आप control plus equal to press कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस इक्वल टू आप प्रेस कर सकते हैं, तो इससे हो जाएगा आपका सब स्क्रिप्ट। सुपर स्क्रिप्ट करने के लिए आपको control plus shift plus equal to करना होगा, control plus shift plus equal to करना होगा। सुपर स्क्रिप्ट माने होता है कि टेक्स्ट का बेस लाइन से ऊपर हो जाना, माने ओ का बेस टू देना है, यानी कि ओ के पावर टू देना है, ऐसे लिखना है, तो control plus shift plus equal to देना होगा, ठीक है, तब उसका ये शॉर्टकट की यूज हो जाएगा। चलिए फ़ॉन्ट साइज बड़ा करने के लिए हम लोग शॉर्टकट कर सकते हैं, तो control plus shift plus greater than का साइन यूज करेंगे। फ़ॉन्ट साइज बड़ा करने के लिए क्या करेंगे, तो फ़ॉन्ट साइज को बड़ा करने के लिए control plus shift plus greater than का साइन यूज करेंगे, और फ़ॉन्ट का साइज छोटा करने के लिए control plus shift plus less than का साइन यूज करेंगे। फ़ॉन्ट का साइज बड़ा और छोटा हो गया, ठीक है, तो ग्रेटर स्मॉल कंट्रोल और शिफ्ट याद रखिएगा, ठीक है।
अब देखिए इसमें जो थीम रहेगा, ठीक है, इसमें थीम रहेगा और यदि A B C A B C D ऐसे लिखा रहेगा, ए बी सी, ठीक है, तो ऐसा रहेगा लाइन, तो ये रहेगा आपका फॉन्ट का बैकग्राउंड कलर देने के लिए, ठीक है। ए के नीचे ऐसा रहेगा, ठीक है, ए के नीचे यदि लाइन रहेगा तो ये फॉन्ट में कलर देने के लिए, ठीक है, इसमें कलर देने के लिए, और ए करके और इरेजर का साइन नहीं रहा रहेगा ऐसे कुछ इस प्रकार से, तो ये रहेगा आपको क्लियर फॉर्मेटिंग के लिए, और ए और ए रहेगा तो ये होगा केस चेंज के लिए, ठीक है। अब देखिए सेंटेंस केस वाक्य का पहला अक्षर बड़ा करने के लिए यूज कर सकते हैं। लोअर केस सभी अक्षर स्मॉल में यूज हो जाएगा। अपर केस सभी अक्षर कैपिटल लेटर में करने के लिए, कैपिटलाइज ईच वर्ड करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा हर शब्द का पहला अक्षर बड़ा हो जाएगा। जो भी शब्द आप लिखना चाहते हैं तो उसका जो शुरू वाला लेटर रहेगा बड़ा हो जाएगा और बाकी सब छोटा हो जाएगा। और यदि टगल केस यूज करेंगे तो जो बड़ा है वो छोटा और जो छोटा है वो बड़ा हो जाएगा। तो सेंटेंस केस में क्या था, तो वाक्य का पहला अक्षर बड़ा हो जाएगा। लोअर केस में क्या होगा, सभी अक्षर स्मॉल हो जाएगा। अपर केस में सभी अक्षर कैपिटल हो जाएगा। कैपिटलाइज ईच वर्ड में क्या हो जाएगा, सभी अक्षर का पहला अक्षर बड़ा हो जाएगा। और टगल केस में क्या हो जाएगा, तो बड़ा वाला छोटा हो जाएगा और छोटा वाला बड़ा हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए फॉन्ट डायलॉग बॉक्स क्या है। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को यदि आप ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस डी। क्या है, कंट्रोल प्लस डी है इसके लिए। फॉन्ट का स्टाइल चेंज करना है तो इसमें आप रेगुलर कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, इटालिक कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि फॉन्ट का जो है वो स्टाइल भी आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट में आप इफेक्ट दे सकते हैं, ठीक है, स्ट्राइक थ्रू दे सकते हैं, डबल स्ट्राइक दे सकते हैं, ठीक है, सुपर स्क्रिप्ट कर सकते हैं, सब स्क्रिप्ट कर सकते हैं, शैडो दे सकते हैं, आउटलाइन दे सकते हैं, इम्बोज दे सकते हैं, इनग्रेव दे सकते हैं, स्मॉल कैप्स दे सकते हैं, ऑल कैप्स दे सकते हैं, हिडन दे सकते हैं। तो ये सारे फॉन्ट का इफेक्ट आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में शामिल है कुछ कुछ, जैसे कि कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में आपका फॉन्ट फॉन्ट स्टाइल शामिल है, फॉन्ट इफेक्ट शामिल है, आउटलाइन शामिल है, अंडरलाइन इफेक्ट शामिल है, सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट शामिल है, ठीक है। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में आप क्या, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में इंडेंटेशन कर सकते हैं। हमने मार्जिन व टेक्स्ट के बीच की दूरी जो होता है, मतलब देखिए जो मान लेते हैं कि पेज मार्जिन, ये मान लीजिए इतना बड़ा पेज है, ठीक है, जैसे कि ये पेज है और यहाँ पास मार्जिन छोड़ा हुआ है और हम यहाँ से लिखना शुरू किए S U J I T, तो यहाँ से लेकर के यहाँ का जो बीच की दूरी है ना, ये आपका हो गया दोस्तों इंडेंटेशन, ठीक है, ये इंडेंटेशन हो गया। अलाइनमेंट क्या होता है, तो अलाइनमेंट से आप right left centre justify justify जो है राइट लेफ्ट सेंटर कर सकते हैं, ठीक है, अलाइनमेंट का यूज करके। लाइन स्पेसिंग में लाइन की बीच में स्पेस दे सकते हैं लाइन स्पेसिंग के द्वारा, ठीक है। तीसरा है पैराग्राफ।
पैराग्राफ देखिए, पैराग्राफ में आपको ये सारी चीज़ देखने को मिलेगा, जैसे बुलेट्स आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, नंबर्स यूज कर सकते हैं, मल्टी लिस्ट हो गया, पैराग्राफ मार्क्स दे सकते हैं आप, ठीक है। अब देखिए एक होता है लेफ्ट अलाइनमेंट, तो लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस एल, यानी कि आप लेफ्ट से जब लिखना स्टार्ट करेंगे तो ये आपका लेफ्ट अलाइनमेंट हो गया। उसी चीज़ को यदि हम लोग राइट से लिखना आरंभ करेंगे तो ये हो गया आपका राइट अलाइनमेंट। राइट अलाइनमेंट देने के लिए आप कंट्रोल प्लस आर यूज कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस आर यूज कर सकते हैं। और सेंट्रल अलाइनमेंट के लिए आप कंट्रोल प्लस ई यूज कीजिएगा तो बीच से, पेज का बीच से आरंभ होगा लिखना, ठीक है। तो ये सेंट्रल अलाइनमेंट हो गया। देखिए आगे बढ़ते हैं, आगे है लाइन स्पेसिंग, ठीक है। तो लाइन स्पेसिंग बाय डिफॉल्ट होता है 1.15। लाइन स्पेसिंग बाय डिफॉल्ट कितना होता है, तो बाय डिफॉल्ट होता है 1.15। देखिए लाइन स्पेसिंग कितना होता है, तो बाय डिफॉल्ट लाइन स्पेसिंग होता है 1.15, ठीक है। उससे छोटा भी होता है 1.0, उसके बाद 1.5, 2.0 और 2.5 होता है, ठीक है। अब देखिए लाइन स्पेसिंग में आप सिंगल दे सकते हैं, मल्टीपल, ठीक है, 1.5 लाइंस या डबल्स या एट लीस्ट या एग्जैक्टली, यानी कि इतना ऑप्शन आप वहाँ पास कर सकते हैं, ठीक है। और जो डी है, एक है स्टाइल, डी में क्या है, स्टाइल है। तो स्टाइल में क्या है कि नो स्पेस रहेगा, हेडिंग 1, हेडिंग 2 और टाइटल और सब टाइटल रहेगा। एडिटिंग ऑप्शन में आप वहाँ पर देखे होंगे, पीछे हम लोग पढ़ेंगे थे, तो एडिटिंग ऑप्शन में आपको फाइंड मिलेगा, रिप्लेस मिलेगा, गो टू मिलेगा और सिलेक्ट मिलेगा, ठीक है। तो फाइंड के लिए आप कंट्रोल प्लस एफ इसमें शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं, रिप्लेस के लिए कंट्रोल प्लस एच शॉर्टकट की या जो है यूज कर सकते हैं, और गो टू के लिए कंट्रोल प्लस जी शॉर्टकट की यूज आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, आगे है फाइल और होम टैब, हम लोग अब तक क्या कर लिए, पढ़ लिए। आगे है इंसर्ट टैब के बारे में, ठीक है। तो देखिए इंसर्ट टैब, तो इसमें ग्रुप ऑफ कमांड कौन कौन होंगे, तो पेज होंगे, टेबल्स होंगे और इलस्ट्रेशन होंगे और एड इंस होंगे और मीडिया होगा, ठीक है। पेज में क्या पढ़ेंगे हम लोग, तो पेज में देखिए कवर पेज, ब्लैंक पेज पढ़ेंगे, ठीक है। और आगे है पेज ब्रेक, तो पेज ब्रेक के लिए आप कंट्रोल प्लस इंटर, इंटर कर सकते हैं, शॉर्टकट की यूज कंट्रोल प्लस इंटर कीजिएगा तो पेज ब्रेक होगा। पेज ब्रेक एक सॉफ्ट पेज ब्रेक होगा और एक होगा हार्ड पेज ब्रेक, ठीक है। तो जो ऑटोमेटिकली अगला पेज ले लेगा वो सॉफ्ट पेज ब्रेक हो गया, और कंट्रोल प्लस इंटर कीजिएगा तो ये हार्ड पेज ब्रेक होगा, ठीक है। अब देखिए टेबल्स में क्या होगा, तो टेबल्स में कम से कम कितने रो रो हो सकते हैं, तो एक रो हो सकते हैं। कम से कम कितने कॉलम यूज हो सकता है, तो एक कॉलम हो सकता है। मैक्सिमम रो कितना हो सकता है बाय मेन्यू के द्वारा, तो बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ हो सकता है।
मैक्सिमम जो रो हो सकता है ना बाई मेन्यू के द्वारा वो हो सकता है बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ और मैक्सिमम जो कॉलम्स हो सकते हैं वो तिरसठ हो सकते हैं। मैक्सिमम कॉलम कितने हो सकते हैं तो तिरसठ, याद रखिएगा बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ और कॉलम्स हो सकते हैं तिरसठ। देखिए टेबल तीन तरीका से ओपन हो सकते हैं। एक इंसर्ट में डायरेक्ट टेबल ओपन होता है, ठीक है, एक इंसर्ट टैब में और एक होता है ड्रॉ टेबल से, ठीक है। तो टेबल के साथ दो टैब और ओपन होता है, एक होता है टेबल डिजाइन और एक होता है लेआउट। टेबल डिजाइन का यूज करके हम लोग रंग भर सकते हैं और लेआउट इसके अंदर डिलीट होता है, मर्ज होता है और इंसर्ट होता है, ठीक है। अब देखिए कर्सर के लेफ्ट में कॉलम हम लोग बढ़ा सकते हैं, कर्सर के राइट में हम लोग कॉलम बढ़ा सकते हैं। टेबल में रो ऊपर और नीचे हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। और लास्ट रो में कर्सर रखने पर टैब दबाने से एक नई रो इंसर्ट हो जाता है, ठीक है। लास्ट रो में कर्सर करिए और टैब आप दबाइएगा तो वहाँ से एक और नई जो रो है वो इंसर्ट हो जाएगा। शिफ्ट प्लस टैब से कर्सर बैक सेल में आ जाता है। शिफ्ट प्लस टैब यूज कीजिएगा तो कर्सर कहाँ चल जाएगा, बैक सेल में। कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल करने के लिए डॉक्यूमेंट में लिखे हुए डाटा को टेबल में कन्वर्ट करना है तो कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे, ठीक है। क्यूब टेबल का यूज हम अपने डॉक्यूमेंट में कैलेंडर इंसर्ट करने के लिए करते हैं। क्यूब टेबल का यूज कर सक, कब करते हैं, तो अपने डॉक्यूमेंट में कैलेंडर जब इंसर्ट करना होगा तब कर सकते हैं। डिलीट सेल या रो को डिलीट हम लोग कर सकते हैं। डिलीट से मर्ज से क्या कर सकते हैं, तो दो सेल को हम लोग क्या कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं एक दूसरे में। बुक मार्क का शॉर्ट की होता है control plus G. Control plus G से आप शॉर्ट शॉर्टकट की यूज करके बुक मार्क दे सकते हैं। अब देखिए पेज का यहाँ पास टू पार्ट्स आप कर सकते हैं, एक ऊपर का पार्ट होता है हेडर, नीचे का पार्ट होता है फुटर। देखिए हेडर क्या होता है, तो पेज के टॉप मार्जिन को हेडर बोला जाता है। यहाँ पास पेज नंबर, ऑथर या कंपनी नेम यूज कर सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं ये पेज हो गया आपका, तो यहाँ पास जो ऊपर का मार्जिन छोड़ा हुआ है तो ये वाला पार्ट हो गया हेडर। हेडर में बहुत सारा चीज़ यूज करते हैं, पेज नंबर वगैरह यूज कर सकते हैं। एक होता है फुटर, तो फुटर क्या होता है, तो पेज के बटन मार्जिन, बॉटम मार्जिन होता है ना, नीचे वाला जो मार्जिन होता है यहाँ पास होता है फुटर, ठीक है। फुटर में आप सिग्नेचर वगैरह यूज कर सकते हैं, ठीक है। स्टेटस बार, देखिए status bar, status bar document के नीचे होता है। जब हम शुरू में देखे थे वहाँ पास नीचे था। यह नंबर ऑफ पेज बताएगा कि उसमें पेजों की संख्या कितनी है।
वर्ड का नंबर बताएगा कि वर्ड की संख्या कितनी है और करंट पेज कौन सा पेज शो हो रहा है, ठीक है, उसका नंबर बताएगा जो पेज वर्तमान में खुला हुआ है। स्टेटस बार के राइट साइड व्यू होता है, ठीक है, इसके राइट में क्या होता है, जूम इन और जूम आउट करने का बटन दिया होता है, ठीक है। डॉक्यूमेंट को कम से कम जूम 10% कर सकते हैं और इसमें डॉक्यूमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा जूम 500% कर सकते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट 100% होता है, ठीक है। क्यूच जो क्विक लॉन्च बार है, ठीक है, जो प्रेजेंट में ऐप चल रहा होता है उसको बताता है, ठीक है। इसके साइड में नोटिफिकेशन बार होता है, नोटिफिकेशन एरिया होता है, ठीक है। आगे देखिए, आगे है डिजाइन टैब के बारे में। अगला टैब खुलेगा हम लोग का डिजाइन टैब। इसमें वाटर मार्क दे सकते हैं, पेज बैकग्राउंड में कलर दे सकते हैं। 2007 के अंदर डिजाइन टैब नहीं होता था, ठीक है। फाइव देखिए, फाइव है लेआउट टैब। तो लेआउट टैब में क्या है, तो पेज सेटअप में मार्जिन होता है, जैसे कि मार्जिन इसमें होगा, ओरिएंटेशन होगा, साइज होगा और कॉलम होगा, ठीक है। तो मार्जिन देखिए, बाय डिफॉल्ट जो मार्जिन होगा वो नॉर्मल रहेगा। और टाइप ऑफ मार्जिन तो normal margin, moderate margin, wide wide हो गया, नैरो हो गया और ऑफिस डिफॉल्ट हो गया, ठीक है। कॉलम क्या है, तो कॉलम की चौड़ाई होगा और रो का क्या होगा, ऊंचाई होगा। कॉलम की चौड़ाई होगा और रो का ऊंचाई होगा। ये भी सवाल बार बार पूछ लिया जाता है कि कॉलम की क्या होता है और रो की क्या होता है, ठीक है। तो कॉलम की चौड़ाई होगा और रो की ऊंचाई होगा, याद रखिएगा। ओरिएंटेशन में देखिए, ओरिएंटेशन में क्या है, तो पोर्ट्रेट पेज होगा, माने बाय डिफॉल्ट कैसा पेज रहेगा, तो पोर्ट्रेट व्यू में पेज रहेगा आपका, ठीक है। और हम लोग उसको लैंडस्केप पेज भी कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे कि कर सकते हैं इसको। तो ये ओरिएंटेशन में हो गया। आगे है साइज में, देखिए यहाँ पास पेज साइज लेटर के समान होगा, ए फोर जैसा होगा, ए थ्री होगा, लीगल हो गया, स्टेटमेंट के जैसा होगा, ठीक है। ये पेज साइज हो गया आपका। आगे है कॉलम, तो वन हो सकता है, कॉलम टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, लेफ्ट हो सकता है और राइट हो सकता है, ठीक है। और मैक्सिमम कॉलम जो है ना वो थर्टीन हो सकता है। मैक्सिमम कॉलम कितना हो सकता है, थर्टीन कॉलम मैक्सिमम हो सकता है। उसी प्रकार से हम लोग नौ लोकेशन यहाँ पर पढ़ेंगे, जैसे कि ये वाला लोकेशन दिया हुआ है टॉप राइट में, ये वाला लोकेशन दिया हुआ है टॉप लेफ्ट में, ये वाला सेंटर में दिया हुआ है, ठीक है। ये वाला कहाँ दिया हुआ है, तो ये दिया हुआ है लेफ्ट सेंटर में, ठीक है। ये दिया आपका राइट सेंटर में दिया हुआ है, ये आपका बॉटम राइट में दिया हुआ है, ये आपका बॉटम लेफ्ट में दिया हुआ है, ये आपका बॉटम सेंटर में दिया हुआ है और ये सेंटर में दिया हुआ है और ये आपका टॉप सेंटर में दिया हुआ है। तो यहाँ पास नौ टोटल इसके लोकेशन थे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे है रेफरेंस में, तो फुट नोट और इंड नोट रेफरेंस में दिया जाता है। फुट नोट क्या है, तो पेज पर दिए गए किसी वर्ड का रेफरेंस होता है। फुट नोट क्या होता है, तो पेज पर दिया गया किसी वर्ड का रेफरेंस होता है जो पेज के बिल्कुल नीचे दिया जाएगा। जैसे कि आप संविधान का बुक पढ़ रहे होंगे ना, तो उसमें कुछ लिखा रहेगा कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 343 में हिंदी के वहाँ पास ऐसे क्वेश्चन में एक लिखा रहेगा, तो जो ऐसे एक लिखा रहता है ना, ये फुट नोट होता है। आप फुट नोट को वो पेज पर जो पेज आप पढ़ रहे होंगे उसी पेज पर नीचे यहाँ पर उसके बारे में दिया रहेगा कि एक क्या था, तो ये था कि हिंदी के बारे में था, ठीक है। तो यही होता है फुट नोट।
अब देखिए एक होता है इंड नोट, तो पेज पर दिए गए किसी वर्ड का रेफरेंस होता है जो डॉक्यूमेंट के बिल्कुल अंत में रहेगा। अब देखिए यहाँ पास ही आपके लिए इंड नोट इस्तेमाल किया गया है, ठीक है, लेकिन इसके बारे में आपको पेज के माने बुक के सबसे अंत में रहेगा, ठीक है, ऐसे रहेगा देवल, तो ये रहता है इंड नोट। फुट नोट समझ आ गया, फुट नोट उसी पेज में दिया जाएगा, उसी पेज के नीचे कुछ उसके बारे में बताया जाएगा। इंड नोट अलग पेज में दिया जाएगा, सबसे नीचे उसमें दिया जाएगा, ठीक है, डॉक्यूमेंट के एंड में। तो हो गया आपका इंड नोट। आगे देखिए, आगे है आपका मेलिंग। तो मेलिंग क्या है, तो मेलिंग जो होता है ना एम एस वर्ड का सबसे मेन फीचर होता है। एम एस वर्ड का सबसे मेन फीचर क्या होता है, मेलिंग होता है। मेलिंग क्या है, तो किसी एक पत्र को कई प्राप्तकर्ताओं के पास भेजने की सुविधा होता है मेलिंग, ठीक है। इसमें क्या होता है, तो डाटा सोर्स होता है और मेन डॉक्यूमेंट होता है। डाटा सोर्स में एड्रेस लिखा होता है और मेन डॉक्यूमेंट में लेटर लिखा होता है। डाटा सोर्स में क्या लिखा होता है, एड्रेस सोर्स, और मेन डॉक्यूमेंट में क्या होता है, इसमें लेटर लिखा होता है। आगे देखिए रिव्यू, आगे क्या है, रिव्यू है। देखिए यहाँ पास रिव्यू में आप स्पेलिंग या ग्रामर चेक कर सकते हैं। जैसे कि स्पेलिंग एरर रहेगा तो आपको रेड लाइन शो होगा, ऐसे ऐसे रेड लाइन आपको शो होगा, ठीक है, जो कि आपका ऐसे ऐसे डिजाइन में रहेगा, ऐसे ऐसे, ठीक है, उसी वर्ड के नीचे रहेगा आपका रेड लाइन रहेगा। तो ये आपका समझिए कि स्पेलिंग गलत हो गया है। एफ सेवन से आ, इसको शॉर्टकट की इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रामर यदि रॉन्ग रहेगा तो आपको ग्रीन साइन रहेगा, ग्रामर रॉन्ग रहेगा तो आपको ग्रीन लाइन दिखाई देगा, ठीक है। और यदि वर्ड फॉर्मेट रॉन्ग रहेगा तो इसके लिए आपको ब्लैक दिखाई देगा, ऐसे ऐसे ब्लैक साइन उसका दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ से रिव्यू था। आगे है व्यू के बारे में, देखिए व्यू क्या है, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो प्रिंट होता है वो लेआउट होता है। बाय डिफ़ॉल्ट जो प्रिंट है वो लेआउट जैसा होता है। और देखिए जूम ऑप्शन इसमें होगा, जूम ऑप्शन भी में रहेगा और नीचे स्टेटस बार में भी होगा, ठीक है। वेबसाइट के लिए वेब लेआउट भी होगा यहाँ पास। रीड मोड में कीजिएगा तो फुल स्क्रीन रहेगा, हो जाएगा वो, ठीक है। और आउटलाइन व्यू में देखिएगा तो डॉटेड लाइन मिलता है वहाँ पास, बुलेटेड लाइन मिलेगा। और ड्राफ्ट व्यू में जाइएगा तो प्रिंट लेआउट जैसा आपको वैसा ही दिखेगा जैसा प्रिंट का लेआउट दिखेगा, ठीक है। अब आगे है एम एस वर्ड के कुछ महत्वपूर्ण शॉर्टकट की, जैसे कि कंट्रोल प्लस एक्स तो कट के लिए, कंट्रोल प्लस सी कॉपी के लिए, कंट्रोल प्लस we paste के लिए, कंट्रोल प्लस जेड अंडू के लिए, कंट्रोल प्लस वाई रीडू के लिए, कंट्रोल प्लस ए सेव के लिए, कंट्रोल प्लस पी तो प्रिंट के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए some important moving around easily and quickly shortcut keys, जैसे कि होम हो गया तो बिगिनिंग ऑफ लाइन हो गया, एंड हो गया तो एंड ऑफ लाइन हो गया, ठीक है। ये सब कीज ऑपरेट करने के बाद आएगा आपका, जैसे होम बटन से बिगिनिंग ऑफ लाइन हो जाएगा, ठीक है, एंड से आपका एंड ऑफ लाइन हो जाएगा, वही है। तो कंट्रोल प्लस होम से आपका go to start of document हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एंड से go to end of document हो जाएगा, राइट एरो से क्या हो जाएगा, राइट वन कैरेक्टर लिखाएगा, लेफ्ट एरो से क्या होगा, लेफ्ट वन कैरेक्टर लिखाएगा, कंट्रोल प्लस राइट एरो से क्या होगा तो राइट वन वर्ड आ जाएगा, कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो से हो जाएगा लेफ्ट लेफ्ट वर्ड आ जाएगा।
ठीक है, और अप एरो से अप वन लाइन हो जाएगा, डाउन एरो से डाउन वन लाइन एक, एक लाइन नीचे हो जाएगा। कंट्रोल प्लस अप एरो से क्या हो जाएगा तो अप वन पैराग्राफ हो जाएगा। कंट्रोल प्लस डाउन एरो से डाउन वन पैराग्राफ हो जाएगा। एफ फोर से रिपीट लास्ट कमांड जो आप यूज कीजिएगा वही चीज़ एफ फोर से रिपीट हो जाएगा। कंट्रोल प्लस ए से क्या हो जाएगा तो ऑल होल डॉक्यूमेंट जो रहेगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे है टेक्स्ट, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग शॉर्टकट की, जैसे कि देखिए कंट्रोल प्लस पी से बी से बोल्ड हो गया, कंट्रोल प्लस आई से इटैलिक हो गया, कंट्रोल प्लस यू से अंडरलाइन हो गया, control plus shift plus L से बुलेटेड लिस्ट हो गया, कंट्रोल प्लस इधर का यदि कोष्टक का साइन यूज कीजिएगा तो इससे क्या होगा तो ग्रो फॉन्ट साइज हो जाएगा, और यदि इधर कीजिएगा कंट्रोल प्लस तो इससे श्रिंक फॉन्ट साइज हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एस से अलाइन लेफ्ट हो जाएगा, कंट्रोल प्लस आर से अलाइनमेंट राइट हो जाएगा, कंट्रोल प्लस ई से अलाइनमेंट सेंटर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए पढ़ते हैं हम लोग keyboard के बारे में। तो देखिए keyboard में आप जानते हैं कि सिक्स टाइप का की होता है। जैसे पहला है फंक्शनल की। जैसे देखिए फंक्शनल की में कौन कौन की आ जाएंगे तो एफ वन से लेकर के एफ बारह तक ये सब फंक्शनल की होता है। ठीक है, फंक्शन की का उपयोग विशेष कार्यों के लिए किया जा सकता है। फंक्शन कीज का प्रयोग हर एक प्रोग्राम के लिए अलग अलग होता है। ठीक है, अब देखिए यूज ऑफ फंक्शनल कीज में एफ वन से क्या कर सकते हैं तो हेल्प विंडो को ओपन कर सकते हैं। एफ टू से क्या कर सकते हैं तो चेंज फाइल या फोल्डर नेम कर सकते हैं हम लोग, फाइल या फोल्डर नाम को चेंज कर सकते हैं। एफ थ्री से क्या कर सकते हैं तो किसी भी ऐप में सर्च ओपन कर सकते हैं। एफ फोर से किसी विंडो को क्लोज करने के लिए alt plus F four use करेंगे। एफ फाइव से रिफ्रेश करने के लिए एफ फाइव और एफ सिक्स से इंटरनेट ब्राउजर के एड्रेस बार में जाने के लिए एफ सिक्स, एफ सेवन से एम एस वर्ड पर स्पेलिंग और ग्रामर चेक के लिए करें एम एस में क्या करेंगे एफ सेवन यूज करेंगे। एफ एट से क्या होगा तो कंप्यूटर को ऑन आ, करते वक्त बूट ऑप्शन में जाने के लिए एफ एट हो गया। एफ नाइन तो एम एस ऑफिस के डॉक्यूमेंट को रिफ्रेश तथा माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक को ईमेल सेंड करने के लिए एफ नाइन। एफ टेन से किसी भी ऐप में मेन्यू बार खोलने के लिए एफ टेन। एफ इलेवन तो ब्राउजर को फुल स्क्रीन या ब्राउजर से बाहर आने के लिए एफ इलेवन और एफ ट्वेल्व से एम एस वर्ड में सेव और डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए एफ ट्वेल्व। ठीक है, आगे है टाइपिंग की भी। देखिए टाइपिंग कीज है जैसे कि लेटर और फंक्शनल की हो गया, मार्क हो गया, सिंबल दे सकते हैं, नंबर दे सकते हैं, शिफ्ट कैप्स लॉक दे सकते हैं, टैब इंटर और स्पेस बार दे सकते हैं, बैक स्पेस, तो ये सब टाइपिंग की हो गया। कंट्रोल की में क्या हो गया तो स्केप की हो गया। ठीक है, ई एस सी का पूरा नाम होता है स्केप की। इसका यूज वर्तमान में चालू किसी टास्क आ, को कैंसिल करने के लिए कर सकते हैं। अब देखिए आगे है कंट्रोल की, ठीक है, तो इसका पूरा जो नाम होता है वो कंट्रोल की होता है। आ, इसका यूज keyboard शॉर्टकट में किया जाता है। अल्ट की, अल्ट की का पूरा नाम होता है अल्टर की, इसका यूज भी keyboard शॉर्टकट में किया जाता है। विंडो लोगो की, इस की का यूज स्टार्ट मेन्यू को ओपन करने के लिए कर सकते हैं। मेन्यू की, मेन्यू की माउस के राइट क्लिक के आ, समान ही कार्य करता है। यह किसी चुने हुए प्रोग्राम में संबंधित विकल्प को ओपन करता है। फिर उसी प्रकार पी आर टी की हो गया, कंप्यूटर स्क्रीन की इमेज लेने के लिए इस की का हम लोग यूज कर सकते हैं। आगे है नेविगेशन की, तो नेविगेशन की यहाँ पास दिया हुआ है कौन कौन नेविगेशन कीज है, तो एरोज वाला हो गया, इंसर्ट हो गया, होम हो गया, पेज अप हो गया, डिलीट हो गया, इंड हो गया और पेज डाउन हो गया, ठीक है। आगे इसी का, इसके बाद इंडिकेटर लाइन, आपको keyboard में इंडिकेटर लाइन ऐसे दी, आ, दिया हुआ रहेगा। यदि आपका नम लॉक है तो वो वाला बोल चलेगा, कैप्स लॉक में कैप्स लॉक वाला बोल चलेगा, ठीक है। और इंडिकेटर की में वही है कि keyboard में तीन तरह के इंडिकेटर लाइट दिए हुए होते हैं। आगे है नंबर की, सॉरी न्यूमेरिक keyboard, तो न्यूमेरिक keyboard आपका कैलकुलेटिंग जो की है वो दिया रहेगा, स्केप की रहेगा, नंबर की रहेगा, ठीक है। और बाकी है इधर keyboard के सारे आ, जो रहेंगे बटन्स उसके बारे में, ठीक है, कीज के बारे में। तो देख लीजिए यहाँ से आप, चले आगे बढ़ते हैं। आगे है मुख्य टाइपिंग कीज और उनका उपयोग। देखिए कैप्स लॉक कीज का स्मॉल और कैपिटल लेटर के लिए, शिफ्ट की का तो शिफ्ट प्लस कैरेक्टर यूज करेंगे, ठीक है, कैपिटल लिख, लिखेगा उसके बाद। टैब की का तो एक साथ कई कैरेक्टर के बीच यदि हम लोग स्पेस देना चाहते हैं तो टैब की का इस्तेमाल करें। जैसे पी क्यू आर एस लिखेंगे और टैब कर देंगे तो पी क्यू के बीच स्पेस हो जाएगा, माने सब के बीच स्पेस हो जाएगा। इंटर की से क्या होगा, तो अगली लाइन में जाने के लिए इंटर की, बैक स्पेस से जो फॉल्ट मिस्टेक हुआ है वो लेटर हट जाएगा। और स्पेस बार से स्पेस देने के लिए स्पेस, स्पेस बार यूज करेंगे। अल्ट की और कंट्रोल की और शिफ्ट की, ये कंट्रोल की या मॉडिफाइन मॉडिफायर की के नाम से जाने जाते हैं। कुछ और महत्वपूर्ण की है जैसे शॉर्टकट की है, देखिए सम इंपोर्टेंट शॉर्टकट की, जैसे कि अल्ट प्लस ई तो एडिट ऑप्शन हो गया, कंट्रोल प्लस इंड तो एंड ऑफ डॉक्यूमेंट हो गया, control plus P open the print window हो गया, alt plus shift plus T इससे इंसर्ट ऑफ करंट टाइम हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एफ तो ओपन फाइंड बॉक्स हो जाएगा, control plus shift plus F तो चेंज द फॉन्ट हो गया, कंट्रोल प्लस एल से क्या होगा तो मूव वन वर्ड होगा लेफ्ट में, कंट्रोल प्लस वन से सिंगल स्पेस लाइन आ जाएगा, control sorry alt plus shift plus D से इंसर्ट करंट डेट हो गया, control plus alt plus one से चेंज टेक्स्ट टू हेडिंग हो गया, control plus alt plus two से चेंज टेक्स्ट टू हेडिंग हो गया। तो ये सब चीज़ आपको सबसे पहले नोट करना होगा। नोट करने के बाद आप जो चीज़ भी यहाँ पास क्लास से अभी समझे होंगे, ठीक है, इसी चीज़ को आपको रिपीटेड विजुअल के फॉर्म में आपको दो बार देखना होगा इस वीडियो को, उसके बाद आप इस चीज़ को आसानी से याद कर पाइएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।